नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। और जैसा कि हमने एट्थ क्लास का जो सेकंड चैप्टर है वो शुरू किया हुआ था Geography के अंदर, और उसके अंतर्गत हम जो प्रमुख लैंड रिसोर्स है, सॉइल रिसोर्स है, उस चीज़ को डिस्कस कर चुके थे। आज हम वाटर को डिस्कस करने जा रहे हैं। वाटर क्या है उसके बारे में, कितनी अवेलेबिलिटी है वाटर की, उसके बारे में हम जानते हैं। Water is a vital renewable natural resource. पानी जो है एक प्रमुख नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन है। Three fourths of the earth surface is covered with water. पृथ्वी का जो है तीन चौथाई हिस्सा जो है वो जल से ढका हुआ है। It is therefore appropriately called the water planet. इसलिए पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है। यहाँ पर जैसे कि हमने पिछले चैप्टर में भी क्वेश्चन डिस्क्राइब किया था, डिस्कस किया था कि पृथ्वी को ब्लू प्लेनेट क्यों कहा जाता है, वो हमने जाना कि three fourth of the earth surface is covered with water, so it is therefore appropriately called the water planet या ब्लू प्लेनेट। भाई पृथ्वी का तीन चौथाई जो पार्ट है वो जल से घिरा हुआ है, इसलिए इसको क्या बोला जाता है, ब्लू प्लेनेट बोला जाता है। It was in the primitive oceans. इसका जो प्रारंभिक रूप देखने को मिलता है, यानी जल जो है इसका प्रमुख स्रोत क्या है, ओशियंस हैं, महासागर हैं। The life began almost 3.5 billion years back. कहते हैं 3.5 बिलियंस वर्ष पहले जो सबसे पहले जो जीवन पाया गया था वो महासागरों में ही पाया गया था। Even today the oceans cover two thirds of the earth surface. यहाँ तक कि आज भी जो महासागर हैं वे पृथ्वी के दो तिहाई भाग को कवर किए हुए हैं। And support a rich variety of plant and animal life. और संसार का जो वैरायटी ऑफ प्लांट्स हैं, यानी विभिन्न प्रकार के जीव जंतु पेड़ पौधे हैं, उनको जो है आश्रय प्रदान करते हैं। The ocean water is however saline. यद्यपि महासागरों का जल जो है वह क्षारीय है and not fit for human consumption, और मानव उपयोग के लिए ये जो है उपयुक्त नहीं है। Fresh water accounts for only about 2.7%, यानी कि जो हमारा ताज़ा जल है, मानव उपयोग के लिए जल है, वो केवल 2.7% है। Nearly 70% of this occurs as ice sheets. और इसका जो 2.7% जो हमारे लिए उपयोगी जल है, इसका भी 70% जो पानी है वो आइस शीट्स के रूप में, यानी बर्फ़ के रूप में पाया जाता है, एंड ग्लेशियर्स के रूप में पाया जाता है in Antarctica, Greenland and mountain regions. यानी कि हमारा अंटार्कटिका जो महाद्वीप है वहाँ, ग्रीनलैंड और माउंटेन जो एरियाज़ हैं उसके अंदर इसका जो सत्तर प्रतिशत जल पाया जाता है। To their location they are inaccessible, और इनकी इस स्थिति की वजह से क्या है, अनएक्सेसिबल हैं, लोगों की पहुंच से बाहर हैं। किसकी वजह से? Due to their location. Only one percent of fresh water is available and fit for human use. केवल एक परसेंट जो जल है वो मानव उपयोग के लिए उपलब्ध है। सही तरीके से देखा जाए तो मानव उपयोग के लिए केवल एक परसेंट जल उपलब्ध है। It is found as ground water, और ये किस रूप में पाया जाता है? ग्राउंड वाटर के तौर पर इसको ये हमें मिलता है, यानी धरातल के नीचे, as surface water in rivers and lakes and as water vapours in the atmosphere. और ये हमें किस रूप में पाया जाता है? वही नदियों के रूप में, तालाबों के रूप में, और इवन जो जलवाष्प हैं उनके रूप में हमें ये वायुमंडल में मिलता है। Fresh water is therefore the most precious substance. Fresh water कैसा है? मोस्ट प्रेशियस सब्सटेंस है। फ्रेश वाटर जो है वो मोस्ट प्रेशियस सब्सटेंस है, यानी सबसे कीमती तत्वों में से एक माना जाता है पृथ्वी के। Water can neither be added nor subtracted, यानी जल को न तो घटाया जा सकता है न बढ़ाया जा सकता है। जो धरातल पर जल है उसको न घटाया और बढ़ाया जा सकता है। Its total volume remains constant, यानी इसका जो टोटल वॉल्यूम है वो कांस्टेंट रहता है, स्थिर रहता है, कांस्टेंट रहता है इसका total volume. Its abundance only seems to vary, और इसकी जो अबंडेंस है, इसकी जो अधिकता है वो हमें वेरी करते हुए नजर आती है, यानी वेरी का मतलब होता है भिन्न भिन्न देखने में मिलती है। It is in constant motion, क्यों नज़र आती है? क्योंकि यह कांस्टेंट मोशन के अंदर है, कांस्टेंट मोशन के अंदर है ये हमारे, यानी लगातार किस में पाया जाता है, ये गति में है। साइकिलिंग थ्रू द ओशियंस, जिसका कि चक्रण जो है महासागरों से होते हुए, द एयर वायु से होते हुए, the land पृथ्वी से होते हुए, एंड बैक अगेन, और दोबारा वापस कहाँ चला जाता है, through the process of evaporation, वाष्पीकरण के माध्यम से, प्रसिपिटेशन वर्षण के माध्यम से, एंड रन ऑफ, और बहते हुए जल के माध्यम से दोबारा से ओशियंस के अंदर पहुंच जाता है। This is, this as you already know is referred to as the water cycle. यानी कि यहाँ पर क्वेश्चन अराइज हुआ, what do you mean by water cycle, यानी जो वाटर साइकिल है इससे आप क्या समझते हैं, यानी जल चक्र क्या है, यह अभी हमने समझाया कि जो पानी है, देखिए यहाँ से ये यहाँ से स्टार्ट होगा अपना टोटल वॉल्यूम से, यहाँ से शुरू होगा और यहाँ पे ये फिनिश होगा, यानी इस टोटल वॉल्यूम रिमेन्स कांस्टेंट।
ठीक है, its abundance only seems to vary because it is in constant motion, cycling through the oceans, the air, the land and back again, the through the process of evaporation, precipitation and runoff. This is, as you already know, is referred to the water cycle. यानी इसी को हम क्या बोलते हैं, जल चक्र बोलते हैं। तो मेरे हिसाब से ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा कि ये जो क्वेश्चन बना था what do you mean by water cycle, वो आपको समझ में आ गया होगा। तो अब आगे देखिए इसमें क्या ये आपका एक फैक्ट दे रखा है। देखिए, in 1975 the consumption of water for human use was thirty three thousand eight hundred fifty cubic kilometre per year, यानी अड़तीस सौ पचास क्यूबिक पर ईयर कंजप्शन था। It soared to more than six thousand cubic kilometre per year in two thousand, यानी 2000 में जो बढ़कर के 6000 क्यूबिक प्रतिवर्ष हो गया है। और एक और यहाँ पर एक फैक्ट दे रखा है, देखिए, a dripping tap wastes 1200 litres of water in year, यानी हमारे घर में जो टेप्स होती हैं, जो नल होते हैं, यदि वो टपक रहा होता है तो एक साल के अंदर उससे हम 1200 लीटर यानी 1200 लीटर जल बर्बाद कर देते हैं। तो यहाँ पर देखिए ह्यूमन यूज के लिए किस प्रकार से क्या humans use the amounts of water not only for drinking, कहते हैं मानव जो है जल का इस्तेमाल न केवल पीने के लिए करते हैं and washing but also in the process of production, बल्कि हम जो उत्पादन प्रक्रियाएँ करते हैं, खेती जो करते हैं, उसके अंदर भी इसका इस्तेमाल होता है। वाटर फॉर एग्रीकल्चर जैसे खेती के अंदर, इंडस्ट्रीज़ के अंदर, और आपका generating electricity through reservoirs of dams are the other usage, यानी कि इन ये जो जल के इस प्रयोग हैं हमारे रिजर्वियर्स के अंदर, जनरेटिंग इलेक्ट्रिसिटी, ये भी हम जो है वाटर का प्रयोग कर रहे हैं, जैसे चाहे सिंचाई के लिए इस्तेमाल करें या उद्योगों के अंदर इस्तेमाल करें या जल विद्युत उत्पादन करने के लिए इसका इस्तेमाल करें, जो कि बांधों के माध्यम से किया जाता है। यहीं पर देखिए इंक्रीजिंग पॉपुलेशन, बढ़ती हुई जनसंख्या, rising demands for food and cash crops, जिससे कि बढ़ती हुई जनसंख्या की वजह से क्या है, भोजन की डिमांड बढ़ रही है, कैश क्रॉप्स की डिमांड बढ़ रही है, इंक्रीजिंग अर्बनाइजेशन, शहरीकरण बढ़ रहा है, and rising standards of living are the major factors leading to shortage in supply of fresh water, either due to drying up of water resources और वाटर पॉल्यूशन। तो यहाँ पर हमने इसे जो वाटर जो है, वाटर के जो वेरियस फैक्टर्स हैं कि जो हमारा वाटर है उसके स्कारसिटी को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से प्रमुख कारक हैं, तो उन कारकों के बारे में यहाँ पर हमने अध्ययन किया। क्या-क्या थे हमारे कारक, कारक? Water for agriculture, industry, generating electricity through the reservoirs of dams, increasing population हो गया, राइजिंग डिमांड्स ऑफ फूड हो गया, rising demands of cash crops हो गया, increasing urbanisation and rising standards of living.
These are the some major factors which leads to the shortage of fresh water in our life, day to day life. तो अभी हमने जाना कि किस प्रकार से जल की जो हमारे दैनिक जीवन में वो कमी होती जा रही है, उसके प्रमुख कारण क्या क्या हैं, उनके बारे में जाना। अभी देखिए यहाँ पर हम जो प्रॉब्लम ऑफ वाटर अवेलेबिलिटी है, यानी जो जल की उपलब्धता है वो किस प्रकार से बढ़ती जा रही है, उसको हम देख रहे हैं। There is scarcity of water in many regions of the world. भाई संसार के बहुत से, देखो हमने इस चैप्टर के अंदर पढ़ा, जल के माध्यम से पढ़ा था कि पृथ्वी का जो तीन चौथाई पार्ट है वो जल से ढका हुआ है। फिर भी हम ये कहते हैं कि जल की कमी है, जल की कमी है। तो जल की कमी कौन से जल की कमी है? ये जो फ्रेश वाटर है जो मनुष्य के उपयोग के लायक है, यानी कि हमने देखा जो, जो two third part, two fourth part है वो मनुष्य के कंजप्शन के लिए नहीं है, मनुष्य उसका यूज़ नहीं कर सकता है। ये महासागरों का जल है और महासागरीय जल हमने देखा था कैसा है, सेलाइन है, अक्षारीय है। इसलिए जो अपना जो 2.7% जो वाटर है, जिसका कि थर्टी सेवेंटी परसेंट के आसपास हमें ग्लेशियर के तौर पर अंटार्कटिका जो रीजन है वहाँ पर, जो कि मानव की पहुँच से बाहर है, केवल 1% जल ऐसा है जो कि हमें भूमिगत जल के रूप में देखने को मिलता है। वही जल जो है मानव उपयोग के लिए इस्तेमाल किया जाता है और वो भी आए दिन जो है क्या होते जा रहे हैं, घटते जा रहे हैं। उनके हमने कुछ फैक्टर्स जाने थे अभी, क्या क्या कारण हैं, किन की वजह से ये जो जल प्रदूषित होता जा रहा है। इसके अंदर यहाँ पर देखिए तो जो विश्व के कुछ क्षेत्र हैं जहाँ पर जल के जल संसाधनों की कमी है। Most of Africa, West Asia, South Asia, parts of western USA, north west Mexico, parts of South America and entire Australia facing shortage facing shortage in fresh water supply. यानी कि ये हमारे जो प्रमुख महत्वपूर्ण एरियाज़ हैं, ये जो हमने डिस्कस कर रहे हैं, ये ये जो अभी हमने पार्ट्स डिस्कस किए हैं, ये वो जोन है वर्ल्ड के जहाँ पर जो फ्रेश वाटर की जो स्कारसिटी है उसको डिस्कस किया, उसको समझा जाता है। Countries located in climatic zones most susceptible to droughts, यानी इन क्षेत्रों के देश जो हैं वो क्या जो सूखे की चपेट में आने के खतरे से जूझते रहते हैं। प्रॉब्लम्स ऑफ वाटर स्कारसिटी, जहाँ पर जल की कमी रहती है। Thus water shortage may be a consequence of variation and seasonal और एनुअल precipitation, और the scarcity is caused by over exploitation and contamination of water resources. तो इस प्रकार से यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि किस प्रकार से जो जल की जो शॉर्टेज है, कमी है, उनके परिणाम कई हो सकते हैं। जल की उपलब्धता में जो वेरिएशंस है, जो भिन्नता है, उसके माध्यम से हो सकती है। और जो विभिन्नताएँ हमें देखने को मिलते हैं, जैसे कि विभिन्न ऋतुओं के अंदर या वर्षा ऋतु के अंदर जो वर्षण है, वार्षिक वर्षा है, उसके अंदर जो अंतर देखने को मिलता है, कभी बारिश अधिक हो जाती है तो कभी कम होती है, उसकी वजह से भी ये कारण होता है। और कई बार मानव द्वारा इसका ओवर एक्सप्लोइटेशन किया जाता है और जल जो है कंटामिनेटेड हो जाता है। ये कुछ ऐसे कारक हैं जिससे जल की कमी हो जाती है। अब हम इस ये जो जल है इसको कैसे कंजर्व कर सकते हैं, जल को किस प्रकार से प्रोटेक्ट कर सकते हैं, इसका कैसे हम बचा कर रख सकते हैं। देखिए, access to clean and adequate water source is a major problem facing the world today. आज जो विश्व है वो विश्व जो है स्वच्छ और जल, जो ताज़े जल की उपलब्धता है, इस समस्या से जूझ रहा है। Steps have to be taken to conserve this dwindling resources. इस ख़त्म होते हुए या डिवाइंडलिंग यानी प्रभावित होते हुए जल के जो हमारा संसाधन है, इसके लिए कदम उठाने बहुत ही ज़रूरी हैं। डिवाइंडलिंग रिसोर्सेज जो हमारा जो ख़त्म होता जो रिसोर्स है, इसके बारे में हमें कदम उठाना बहुत ज़रूरी है। Even though water as water is a renewable resource, यद्यपि जल एक नवीकरणीय संसाधन है, its over use and pollution make it unfit for use. लेकिन इसका जो पोल्यूशन है या ओवर यूज है, जो हम इसका ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, इससे ये जो जल है ये मानव उपयोग के अनुकूल नहीं रहता है। डिस्चार्ज ऑफ अनट्रीटेड और पार्शियली ट्रीटेड सीवेज, जिस प्रकार से कि उद्योगों से अनट्रीटेड वाटर को डिस्चार्ज कर दिया जाता है या उसके थोड़ा बहुत निष्कासन करके सीवेज के माध्यम से उसको जो नदी जल क्षेत्र हैं या नदियों के अंदर या चैनल्स के अंदर इसको बहा दिया जाता है। Agriculture chemicals and industrial influence effluents in water bodies are major contaminant contaminants, जो कि खेती के अंदर जो केमिकल्स का इस्तेमाल बढ़ता जा रहा है, उद्योगों के अंदर जो एफ्लुएंट्स के तौर पर वाटर का इस्तेमाल किया जाता है, इससे ये प्रमुख रूप से क्या संदूषक का काम करते हैं, प्रदूषक का काम करते हैं, ये जल को प्रभावित संक्रमित करने का काम करते हैं। They pollute water with nitrates, ये जो पानी के साथ नाइट्रेट बना करके इसका जो है प्रदूषित करते हैं। मेटल्स एंड पेस्टिसाइड्स, ये इसके साथ मिल करके जल को प्रदूषित करते हैं। तो इस प्रकार से ये हमने देखा कि जल हमारे लिए किस प्रकार से उपयोगी है, जल की स्कारसिटी किन किन क्षेत्रों में देखने को मिलती है, जल की स्कारसिटी के प्रमुख कारण क्या क्या हो सकते हैं और इसको कैसे रोका जा सकता है, वो चीज़ें हमने देखी हैं। अभी देखिए most of these chemicals are, जो हम कृषि के अंदर, एग्रीकल्चर के अंदर जो केमिकल्स यूज़ करते हैं, most of the these chemicals are non biodegradable. इनमें से जो केमिकल्स रसायन हम यूज करते हैं ये जो नॉन बायोडिग्रेडेबल होते हैं, यानी ये यूज करने के बाद गलते नहीं हैं, and reach human bodies through water, और ये पानी के साथ मानव शरीर में पहुँच जाते हैं। Water pollution can be controlled by treating these effluents suitably for releasing them in water bodies. इस प्रकार से हम जल को दूषित होने से बचा सकते हैं यदि ये जो कंटामिनेंट्स हैं या फ्लुएंट्स हैं, जल को प्रभावित करने वाले जो तत्व हैं, यदि इनको हम इन जल बॉडीज, वाटर बॉडीज के अंदर छोड़ने से पहले, जलाशयों के अंदर छोड़ने से पहले यदि हम इनका अच्छे प्रकार से निष्कासन कर देते हैं। Forest and other vegetations cover slow the surface run off and replenish underground water. यदि हम अधिक से अधिक पेड़ लगाएँ या वनस्पति का विकास करें तो इससे बहते हुए जल का जो प्रभाव है वो कम हो जाता है और हमारा जो धरातलीय जल का स्तर है वो बढ़ जाता है। Water harvesting is another method to save surface run off. और दूसरा तरीका जो हो सकता है ये वर्षा जल का संग्रहण हो सकता है। इसको रोक कर भी हम क्या कर सकते हैं, जो बहते हुए जल को कम कर सकते हैं। The canals used for irrigating field should be properly lined to minimise the losses of losses by the water seepage. और जो इरिगेशन के अंदर हम यानी सिंचाई के अंदर जिस जल का नदियों के माध्यम से इस्तेमाल करते हैं, नदियों को प्रॉपरली लाइंड अप करके यानी चैनल्स को ठीक प्रकार से बना करके उनको पक्का करके भी हम जो वाटर सीपेज है यानी जल का जो रिसना है उसको रोक कर भी हम वाटर की जो स्कार्सिटी है उसको कम कर सकते हैं, जो हमारा जल बेवजह ख़त्म होता चला जाता है उसको रोक सकते हैं। Sprinklers effectively irrigate the area by checking water losses. जिन क्षेत्रों के अंदर जो शुष्क प्रदेश होते हैं या रेतीले क्षेत्र होते हैं वहाँ पर फुव्वारों के इस्तेमाल से हम सिंचाई कर सकते हैं, जिससे पानी की बर्बादी को रोका जा सकता है, सीपेज को बचाया जा सकता है एंड इवन इवोपरेशन को भी चेक किया जा सकता है। In dry regions with high rates of evaporation, उन शुष्क प्रदेशों में जहाँ की वाष्पीकरण अधिक होता है, ड्रिप और trickle irrigation is very useful. वहाँ पर बूंद बूंद पत्ती या ट्रिकल होती है, किसी पेड़ के पास ले जा करके उस चीज़ को विकसित करने हैं, वहाँ पर ऐसी सिंचाई का विकास किया जा सकता है। The valuable water resource can therefore be conserved by adopting these means of irrigation. इस प्रकार से हम इन क्षेत्रों के क्षेत्रों के अंदर ये वैल्यूएबल जो हमने स्टेप्स बताए हैं, जो हमारा वैल्यूएबल वाटर रिसोर्स है, इसको बर्बाद होने से बचा सकते हैं और इसका संरक्षण कर सकते हैं यदि हम इन तरीकों को अपने लाइफ में अडॉप्ट कर सकते हैं, अपना सकते हैं, तो प्रदूषित होते इस जल को हम बचा सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day.